Chai lovers के लिए बेहतरीन चाय। तो आज हम बनाने वाले हैं कुल्हड़ वाली tandoorichai. कुल्हड़ वाली चाय तो वैसे भी बहुत फेमस है। कुल्हड़ की और मिट्टी की जो सौंधी सौंधी खुशबू चाय में आ जाती है ना, बहुत मज़ा आता है। तो tealovers तैयार हो जाइए इस बढ़िया सी चाय को पीने के लिए। Hello, welcome to my channel Mama's Nuskhe. मैं हूँ Rita. तो चलो जी, आज हम बना रहे हैं kulhad वाली चाय, tandoorichai. तो इसके लिए सबसे पहले मैंने क्या किया, एक कुल्हड़ लिया, उसको धोकर सुखा लिया। उसके बाद मैंने इसके गैस पर रख दिया ताकि वो अच्छे से गर्म हो जाए, पक जाए। दूसरी साइड में चाय भी बना लेते हैं। तो एक गिलास मैंने पूरा दूध अच्छे से लिया गर्म करने के लिए, उबालने के लिए। दूसरी तरफ हमें बीच बीच में चेक भी करना है कि हमारा कुल्हड़ अच्छे से चारों तरफ से गर्म हो जाए, तो उसे हम घुमा घुमा करके हर तरफ से गर्म करेंगे। खूब पकाना है उसको अच्छे से, जैसे tandoor पक जाता है ना, उसी तरीके से इसे हम गर्म करेंगे। इधर हमारे दूध में भी उबाल आ रहा है, तो हम अपनी चाय का प्रोसेस शुरू कर देते हैं। इसमें मैंने डाला अदरक और इलायची, दोनों को अच्छी तरह से कूट करके मिक्स किया। चाय को ना अगर आप चम्मच से चलाते रहते हैं ना बीच बीच में, तो बहुत टेस्ट आता है। तो मैंने इसमें एक चम्मच चाय की पत्ती डाली। चाय की पत्ती आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं, कोई पत्ती ज़्यादा पड़ती है, कोई पत्ती कम पड़ती है, देख लीजिए आप। इधर हम कुल्हड़ को भी अपना गरम करना, उसको उलटना पुलटना बिल्कुल नहीं भूलते, वो तो हमें ज़रूरी करना है, और अपनी चाय का भी ध्यान रखना है। तो ये देखिए चाय भी बढ़िया सी बन गई है हमारी, लेकिन अभी चीनी भी डलनी है ना, तो मैंने इसमें आधा चम्मच चीनी डाली है। एक्चुअली हम लोग कम मीठा पीते हैं, जो लोग ज़्यादा पीते हैं वो ज़्यादा डाल दीजिए। तो मैंने सिर्फ आधा चम्मच चीनी डाली है। फिर से अच्छे से स्टर कर दीजिए, खूब अच्छे से ये पक जानी चाहिए। पकी हुई चाय बहुत अच्छी लगती है, ज़रा भी अगर कच्चापन आता है ना तो चाय का स्वाद ही नहीं आता। ये देखिए हमारी चाय का कलर, बहुत बढ़िया चाय बनी है और हमारा जो कुल्हड़ था वो भी तैयार हो गया। तो एक मैंने लिया खाली पतीला, उसमें हम अपना गरम वाला कुल्हड़ रख देंगे और जो हमारी चाय बनी है इस कुल्हड़ में उसको मैं छान देती हूँ। आप देखिए कमाल इस तंदूरी कुल्हड़ का। तो जो कुल्हड़ की महक है ना, मिट्टी की खुशबू, वो इस गरम होते हुए कुल्हड़ से चाय में आ जाएगी। हमारी चाय पूरी उसकी खुशबू को, उसकी स्मेल को अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेगी और चाय का जो टेस्ट आएगा ना, बस ऐसा लगेगा कि हम कहीं गांव में बैठ करके tandoorichai पी रहे हैं। घर पर ही मज़ा लेते हैं ना tandoorichai का।
चलिए अब इस चाय को हम अपने दूसरे कुल्हड़ में छान लेते हैं। तो यहाँ भी मैंने कप नहीं लिया है, कुल्हड़ ही लिया है, जिससे उसकी खुशबू बरकरार रहे और टेस्ट भी बढ़िया रहे। गरम गरम पी करके देखिए ज़रा, मन करेगा ऐसी ही चाय दोबारा मिलनी चाहिए। चाय अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इसी तरह के वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहें। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, किसी नई ट्रीटमेंट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।